Good evening guys, welcome back. आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल TechByte में। गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग Active Directory के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेंगे और ये जो सीरीज़ है गाइस, ये Windows Server 2016 के ऊपर रहने वाला है। और इस सीरीज़ के अंदर हम बेसिकली किस तरीके से Windows Server को मैनेज करते हैं in a real time production, वो हम सीखेंगे इस सीरीज़ के अंदर। और सबसे पहला जो टॉपिक है गाइस, वो है हमारा Active Directory के ऊपर। तो सबसे पहले एक चीज़ की what is an Active Directory. तो Active Directory क्या है, एक आपका database है जहां पे आपकी कलेक्शंस ऑफ यूजर की इंफॉर्मेशन होती है, GROUPS की इंफॉर्मेशन होती है, PRINTER की इंफॉर्मेशन होती है, सर्वर्स की इंफॉर्मेशन होती है, कंप्यूटर्स की इंफॉर्मेशन होती है। और इसका यूज होता है आपके इन डिवाइसेस को, इन रिसोर्सेज को या इन objects को। This is this is an objects, in object और you can say this is a resources. तो इन रिसोर्सेज को अगर मुझे सेंट्रली, सेंट्रली अगर मुझे इनको मैनेज करना है, so we need an Active Directory. तो विदाउट Active Directory मैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या मैं अपने नेटवर्क के अंदर डिवाइसेस को, लाइक प्रिंटर्स हो गए आपके, सर्वर्स हो गए, USERS हो गए, GROUPS हो गए, कंप्यूटर्स हो गए, मैं इनको मैनेज नहीं कर सकता। अगर इनको मुझे मैनेज करना है सेंट्रली तो मुझे क्या चाहिए होगा, Active Directory. तो इस चीज़ के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, गिव मी अ सेकेंड। एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान के चलो कि मेरे पास कुछ सिस्टम्स हैं, मेरे नेटवर्क में कुछ सिस्टम्स हैं और यहाँ पे मेरे पास कुछ USERS हैं लाइक राम, पंकज, रवि एंड रानी। सो ये चार USERS हैं और यहाँ पे मेरे पास चार सिस्टम्स हैं मेरे नेटवर्क में, P C one, P C two, P C three and P C four. यहाँ पे मैंने फोर USERS और फोर सिस्टम्स लिए हैं। हो सकता है मेरे नेटवर्क में फोर हंड्रेड भी हो सकते हैं, फोर थाउजेंड भी हो सकते हैं, ठीक है। मैंने इन शॉर्ट ऑफ फोर का एग्जाम्पल लिया है। तो अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि अगर मेरे पास Active Directory ना हो, अगर मेरे पास Active Directory ना हो तो मैं किस तरह की प्रॉब्लम को फेस करूंगा। सबसे पहली चीज कि अगर मुझे राम को लॉगिन कराना है पीसी वन के ऊपर, तो मुझे पीसी वन के ऊपर राम का यूजर बनाना पड़ेगा मैनुअली। सिमिलरली अगर इस राम को मुझे पीसी टू पे लॉगिन करना तो यहां भी राम का यूजर एग्जिस्ट करना चाहिए, और ऐसे ही पीसी थ्री में भी एंड पीसी फोर में भी। तो यानी कि अगर मुझे इन चारों USERS को इन सिस्टम का एक्सेस देना है तो मुझे सभी सिस्टम्स के ऊपर क्या करना होगा, इन USERS को क्रिएट करने होंगे मैनुअली। अब यहां पे मेरे पास फोर USERS हैं, हो सकता है कि मेरे नेटवर्क में थाउजेंड्स ऑफ USERS हैं, और मेरा यहाँ पे जो सिनेरियो है कि यहाँ पे किसी यूजर का कोई सिस्टम फिक्स नहीं है, कोई भी यूजर कहीं पे भी लॉगिन कर सकता है, जो भी बंदा है उसको अगर अपना सिस्टम, जो सिस्टम फ्री मिलता है उस सिस्टम पे वो लॉगिन कर ले। लेकिन अगर मेरे पास कोई सेंट्रली मैनेजमेंट सिस्टम ना हो तो प्रॉब्लम क्या होगी कि मेरे पास सारे के सारे जो USERS है वो मैनुअली यहाँ पे मुझे इनको लिए क्रिएट करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे जो मेरे सिस्टम एडमिन का जो ओवरहेड है वो काफी बढ़ जाता है। तो इसी चीज को मैनेज करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, Active Directory का यूज करूंगा। अब इसको हम कैसे यूज करते हैं, कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं, ये सारी चीजें हम लोग इन सीरीज में सीखेंगे। आज का सिर्फ जो वीडियो है गाइस ये Active Directory के इंट्रोडक्शन के ऊपर है कि इस तरह से Active Directory क्या चीज है क्या चीज नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम Active Directory के इंस्टॉलेशन को देखेंगे, ठीक है। तो अब Active Directory को मुझे अगर इंस्टॉल करना है तो मुझे यहाँ पे एक ऑपरेटिंग सिस्टम की रिक्वायरमेंट होगी। गिव मी अ सेकंड। अगर मुझे यहाँ पे, अगर मुझे अपने सिस्टम पे या मुझे अपने नेटवर्क में Active Directory को इंस्टॉल करना है, सो मुझे यहाँ पे एक मशीन चाहिए होगा। This is a machine. इस मशीन के अंदर मुझे एक ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि होगा आपका network operating system. NOS means network operating system. तो नेटवर्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, अब मैं बात करूं कि ऑपरेटिंग सिस्टम के टाइप्स की, तो नेटवर्क में हमारे पास दो तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, ठीक है। Types of operating system, types of operating system. So पहला जो टाइप है गाइस वो है client operating system and another is network operating system. Network operating system short form में मैंने लिख दिया ओएस। सो अब क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो क्लाइंट सिस्टम के अंदर हमारे पास Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है गाइस ये क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम के अंडर में आते हैं, ठीक है। और अगर मैं नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो गाइस ये स्पेसिफिक एक ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, ठीक है, जो कि यूज किया जाता है आपके सिस्टम एडमिन के, मींस इसको जो यूज करते हैं वो सिस्टम एडमिन, जो आपके सिस्टम इंजीनियर्स होते हैं वो इस नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज करते हैं। और जो क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज करते हैं वो आपके नॉर्मल USERS होते हैं, लाइक आपके सेल्स हो गए, एचआर हो गए, ठीक है, जितने भी USERS हैं वो क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज करते हैं। और हम भी घर में जो यूज करते हैं एक तरह से देखा जाता है एक होम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जो हम अपने घर में अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करते हैं सिमिलरली सबको पता ही चीज़। लेकिन नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम हर कोई यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। ये स्पेसिफिक सर्विसेज के लिए बनाई जाती हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए हमारे पास नेटवर्क इंजीनियर्स, सिस्टम इंजीनियर्स होते हैं जो इन चीज़ों को मैनेज करते हैं, ठीक है। तो नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम आपका है जैसे Windows server 2000, इसको मैं 2K भी बोल सकते हैं हम लोग। और इसके बाद आया आपका Windows server 2003, देन उसके बाद Windows server 2008, उसके बाद Windows server 2012, ठीक है। ये सारे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के टाइप हैं। इसके बाद आता है आपका Windows server 2012 R2, ठीक है गाइस, Windows server 2012 R2, ये R2 और ये R2 मतलब ये 2012 सिंपल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आपका R2 मींस रिलीज 2, ये इसका अपडेटेड वर्जन है। इसके बाद है आपका Windows server, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ गाइस यहाँ पे 2016, एंड इसके बाद आपका Windows server 2019। अभी जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है गाइस वो विंडोज 2019 है, बट अभी भी बहुत सारी इंडस्ट्री के अंदर अभी ये 2019 को यूज़ नहीं कर रहे हैं बिकॉज ऑफ, क्योंकि ये अभी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है फुल फीचर के साथ अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अभी भी इसके ऊपर टेस्टिंग चल रही है, तो इसीलिए अभी तो जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम आपको मिलेगा in a real time production वो 16 का मिलेगा आपको, और हम इसी के ऊपर काम करेंगे। हमारा सारा का सारा लैब जो रहेगा वो इसके ऊपर रहेगा। गाइज अगर मैं 2012 भी कराऊँ आपको तो भी आप 16 19 में कुछ ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन 16 के अंदर कुछ एडवांस फीचर्स हैं, तो हम लोग डे टू डे जब हम लोग आगे बढ़ेंगे इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो जो हम लोग हमारे सारा का सारा जो लैब रहने वाला है वो Windows server 2016 के ऊपर रहने वाला है, ठीक है। सो ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम के डिफरेंशिएट थे कि कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम मार्केट में अवेलेबल है और कौन सा हम यूज करेंगे और किस पर्पस के लिए, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है गाइस वो है कि अगर मुझे अपने नेटवर्क में Active Directory को इंस्टॉल करना है, एक्टिव, गिव मी अ सेकेंड, मुझे अगर Active Directory को इंस्टॉल करना है तो गाइस मुझे सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो मुझे एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए था होगा, जिस केस में हम लोग यूज करेंगे 2016 को, ठीक है। और ध्यान रहे कि जो Active Directory की इंस्टॉलेशन है वो सिर्फ और सिर्फ नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम पे ही इंस्टॉल होगी, किसी क्लाइंट मशीन में आप विंडोज 10 में इसको इंस्टॉल नहीं कर सकते। इसके लिए आपको एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए होगा और वहां पे आपको एक सर्विस इंस्टॉल करनी पड़ती है जिसको बोलते हैं हम Active Directory domain services, means ADDS, Active Directory Domain Services. ये काइंड ऑफ आपका एक रोल होता है गाइस जो आपको इंस्टॉल करना होता है इस एक मशीन के अंदर। जैसे एक हमने एक मशीन लिया, इसके ऊपर मैं क्या करूंगा, विंडोज का 2016 सर्वर इंस्टॉल करूंगा और उसके ऊपर मैं इस रोल को, ये जो एक्टिव ADDS रोल है, इसको इसके ऊपर इंस्टॉल कर दूंगा। तो जैसे ही मैं इस सर्विसेज को या इस सर्विस को मैं इंस्टॉल करूंगा इस मशीन के ऊपर, तो ये मशीन मेरा कहलाएगा DC। DC का मतलब है Domain Controller. अभी एक नया टर्म आ गया है कंट्रोलर, ठीक है। तो मैं फिर से इसको ओवरव्यू करता हूं आप लोगों को कि सबसे पहले मुझे एक मशीन लेना है, ठीक है। इस मशीन के ऊपर सबसे पहले मैं एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या करूंगा, इंस्टॉल करूंगा, जो कि होगा मेरा 2016, ठीक है। इसके बाद मैं एक रोल को इंस्टॉल करूंगा, रोल को इंस्टॉल करूंगा जिसके अंदर आपका जो रोल होगा वो होगा guys ADDS, means Active Directory Domain Services. इस रोल को मुझे क्या करना होगा, इंस्टॉल करना होगा। जैसे ही मैं इस रोल को इंस्टॉल कर लूंगा उसके बाद ये मशीन मेरी बन जाएगी Domain Controller. तो गाइस जिस मशीन के ऊपर आपका Active Directory सर्विसेज इंस्टॉल होता है वो आपका कहलाता है domain controller. So what is a domain controller? यहाँ पे मैंने छोटा सा नोट्स भी लिखा हुआ है। So what is a domain controller? A domain controller also known as a DC is a server that respond to authentication request and verifies users on a computer network. कहने का मतलब है कि अगर मेरे नेटवर्क में एक Domain Controller है, अब मैं यहाँ पे Domain Controller क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे इस सर्वर के ऊपर कौन सी सर्विस मैंने इंस्टॉल करी है, Active Directory डोमेन सर्विसेज। तो Domain Controller क्या है, एक ऐसा मशीन है, एक ऐसा कंप्यूटर है, एक ऐसा सर्वर है जो कि आपके नेटवर्क में जो आपके कंप्यूटर्स हैं, USERS हैं, सर्वर्स हैं, जो अदर सर्वर्स हैं, वो GROUPS हो गए, PRINTER हो गया, ईटीसी। सो इन चीजों को मैं क्या कर सकता हूं, सेंट्रली मैनेज कर सकता हूं। इसके थ्रू मैं क्या कर सकता हूं, सेंट्रली मैनेज। सेम चीज की अगर वही चीज हम लोग थोड़ी देर पहले डिस्कस करते कि अगर मेरे पास ये सिनेरियो था कि मेरे पास नंबर ऑफ पीसीज हैं और नंबर ऑफ USERS हैं, तो अगर मैं यहाँ पे अगर मैं सेंट्रलाइज मैनेजमेंट को ना फॉलो करूँ तो मुझे यहाँ पे क्या करना होगा, सभी सिस्टम के ऊपर जाके मुझे लोकल USERS क्रिएट करने होंगे। यानी जितने नंबर ऑफ मेरे नेटवर्क में USERS होंगे उतने ही नंबर ऑफ USERS मुझे एवरी सिस्टम पे जाके क्रिएट करना होगा, क्योंकि हो सकता है पंकज यहाँ भी लॉगिन कर सकता है, यहाँ भी और यहाँ भी। तो अगर मैं इस तरीके से करने लग गया तो अगर मेरे नेटवर्क में 10,000 मशीन है और मेरे पास कुछ टेन थाउजेंड ही USERS हैं, तो पॉसिबिलिटीज नहीं है कि मैं सभी के सभी मशीन में जाके टेन थाउजेंड यूजर्स बनाऊं। तो मैं अब यहाँ पे क्या करूंगा कि मैं अपने नेटवर्क में एक सर्वर डिप्लॉय करूंगा, एक सर्वर डिप्लॉय करूंगा जो कि होगा मेरा Domain Controller, और मेरे सारे के सारे जो USERS होंगे और GROUPS होंगे वो मैं कहाँ पे क्रिएट करूंगा, यहाँ पे। इस मशीन के अंदर मैं सारे USERS क्रिएट करूंगा। और मेरे नेटवर्क में जो भी कोई यूजर, जैसे मेरा एक पीसी है, अब यहाँ पे राम लॉगिन करना चाहता है, अब जो राम का जो यूजर है वो कहाँ पे एग्जिस्ट करता है, इस मशीन के अंदर। और मैंने बताया था आपको कि Active Directory एक database मेंटेन करता है, वो डिस्कस करेंगे आगे, जहाँ पे आपके पास उस राम की इंफॉर्मेशन उस database में पड़ी होती है। सो यहाँ पे इस मशीन के अंदर जो ये आप देख रहे हो Domain Controller की, मैं सेकंड, ये जो मेरा Domain Controller है, इस Domain Controller के पास एक database होगा guys, this is the database, ठीक है। ये database है, इस database के अंदर उस राम की इंफॉर्मेशन होगी जो यूजर यहाँ पे क्रिएटेड, उसका राम का यूजर नेम, पासवर्ड, व्हाटएवर। तो जब भी मेरे नेटवर्क में किसी सिस्टम के अंदर कोई यूजर लॉगिन करेगा, अब राम एक यूजर है लॉगिन कर रहा है, उसने अपना पासवर्ड दिया वन टू थ्री, यहाँ पे भी मान के चलो इसका पासवर्ड वन टू थ्री है। तो जैसे ही मैं राम और पासवर्ड वन टू थ्री दूंगा इस सिस्टम के ऊपर, तो उसकी रिक्वेस्ट इस मशीन के पास जाएगी और ये जो मशीन है ये अपने database में चेक करेगा कि क्या राम का जो यूजर है वो एग्जिस्ट करता है, यस। तो जो पासवर्ड इसने वन टू थ्री दिया क्या वो एग्जिस्ट करता है, यस। अब अगर दोनों चीजें मेरी मैच कर जाती हैं तो ये यूजर, ये जो मशीन है ये इसको क्या कर देगा, authenticate, yes you are the right user to access in our network. तो किसी भी यूजर को या किसी भी चीज को ऑथेंटिकेट करने के लिए हमारा Domain Controller का यूज होता है। तो यहाँ पे Domain Controller का फायदा क्या हुआ कि मैं यहाँ पे USERS सिर्फ Domain Controller पे क्रिएट करूंगा और उसी USERS मीन उसी Domain Controller के थ्रू मेरे नेटवर्क में जितने भी सिस्टम्स हैं वो किसी में बैठ के बंदा लॉगिन कर सकता है। अगर मेरे नेटवर्क में तीन सिस्टम एग्जाम्पल और राम अगर इस सिस्टम पे लॉगिन करना चाहता है तो राम का यूजर यहाँ तो एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन जैसे ही वो user name and password enter करेगा उसकी रिक्वेस्ट किसके पास जाएगी, Domain Controller के पास जाएगी। Domain Controller जो है अपने database में चेक करेगा और उसके बाद उसको क्या कर देगा, रिस्पॉन्ड कर देगा। तो this is the use of domain controller and Active Directory. तो Active Directory आपका एक database है जहां पे आपके कलेक्शंस ऑफ यूजर की इंफॉर्मेशन, कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन, सर्वर की इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। और जिस मशीन के ऊपर आप Active Directory सर्विसेज को इंस्टॉल कर देते हो वो हमारा क्या बन जाता है, Domain Controller. तो ये हमारा एक ओवरव्यू था आज की डेट में। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी चीज डाउटफुल लगी हो, कुछ भी डाउट लगी हो, तो गाइस आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट लेक्चर के अंदर उस चीज को कवर करूं। तो इसके अंदर हम इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम लोग Active Directory की इंस्टॉलेशन को देखेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, पसंद नहीं है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिले। तो गाइस टिल देन, तब तक के लिए bye bye and take care.